Hello students, Harry Tutorss में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे नए हैं मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियोस शेयर भी कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आपकी सपोर्ट के बिना पॉसिबल नहीं है ग्रो करना। तो लेकिन हम आपकी सर्विस में हाजिर हैं, तो वह ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ये पेयर ऑफ linear equations का क्वेश्चन है इन टू टू variables का। अब क्वेश्चन गिवन है the ages of two friends, यानी दो फ्रेंड्स हैं ani एंड biju, उन वो डिफर करते हैं बाय थ्री इयर्स, ठीक है, तीन साल का डिफरेंस है उनका। तो ये हमको समझ में आ गया कि दोनों को माइनस करेंगे इक्वल टू थ्री आएगा, ठीक है, ओके। लेकिन एक प्रॉब्लम है यहाँ पर, हमें नहीं पता ये एल्डर है या ये एल्डर है, बड़ा कौन सा हमें नहीं पता। तो ये माइनस ये इक्वल टू थ्री या फिर ये माइनस ये इक्वल टू थ्री आएगा, वी डोंट नो। तो ani's father dharam is twice as old as ani. तो अनी का, अनी के जो पापा हैं धर्म, वो अनी से ट्वाइस हैं, यानी अगर ये एक्स होगा तो ये टू एक्स होगा, ठीक है। And Biju is twice as old as his sister Cathy, okay. तो जो biju है वो अपनी सिस्टर जो है उसकी कैथी, उससे ट्वाइस है, यानी डबल है। तो अगर ये वाई मानेंगे तो कैथी क्या होगी, वाई अपॉन टू होगी, यानी इसका हाफ, ठीक है। The ages of Cathy and Dharam differ by thirty years, मतलब अगर इसके, इनके पापा, अनी के पापा और biju की जो सिस्टर हैं, दोनों का डिफरेंस निकालेंगे, यानी धर्म का और कैथी का अगर डिफरेंस निकालेंगे तो that is you know difference by thirty years, minus करेंगे तो इक्वल टू थर्टी आएगा। तो हमें इनका भी नहीं पता कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, लेकिन फिर भी चलो विल ट्राई टू सॉल्व। अब ages of ani and biju, ये दोनों हमने फाइंड करने हैं, ठीक है। तो जो दोनों फ्रेंड्स हैं उनकी एज हमने फाइंड करनी है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले तो स्टेटमेंट्स लिखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली स्टेटमेंट मैं आपके लिए लिख देता हूँ। ओके, तो ये हमने यहाँ पर स्टेटमेंट लिख दी है, ठीक है। तो let the age of ani, अब क्या होगी उसकी एज एक्स मान लो और biju की वाई मान लो। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या गिवन है, according to the question, sorry, according to the question x minus y equal to कितना डिफरेंस है उनका, थ्री इयर्स, ठीक है। अब हमें ये नहीं पता कि जो y है वो बड़ा है या x बड़ा है, अनी बड़ा है या biju बड़ा है, हमें नहीं पता। तो हम यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं और y minus x is equal to three, ठीक है। तो ये भी दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, अब धर्म की एज क्या है, and Dharam's age is equal to two x है, ठीक है, क्योंकि उसकी एक्स है, एंड कैथीज एज कितनी है, कैथीज एज, अब कैथीज एज क्या थी, biju की ट्वाइस थी, तो कैथी की उसके हाफ, उसके हाफ होगी, it is Y upon two years, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ पर हमारा अजम्पशन जो है वो पूरा हो गया है। अब ये तो क्लियर है कि जो, जो धर्म की एज है वो मतलब कैथी से ज़्यादा है, तो हम ये करेंगे। अब इन दोनों का डिफरेंस भी है, and now two x minus y upon two is equal to thirty, ठीक है, two x minus y upon two equal to thirty, ये तो गिवन है कि दोनों का डिफरेंस जो है थर्टी ईयर्स का है, ठीक है। अब इसी को आगे ट्रांसफॉर्म करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, four x minus y upon two is equal to thirty. अब ये फर्दर होगा तो four x minus y is equal to उधर जाके जो टू है वो थर्टी से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो सिक्सटी आ जाएगा, ठीक है। ये भी हमारे पास इक्वेशन बन गई, एक इक्वेशन ये थी आ, ये दोनों, और एक है ये वाली इक्वेशन, ठीक है। तो अब हमें फर्दर क्या चीज़ करनी है, देखिए, ओके, तो यहाँ पर ये हमने इक्वेशंस बना ली हैं। तो ये वाली जो इक्वेशन है ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन है, और ये वाली हमारी इक्वेशन सेकंड है, और ये वाली हमारी इक्वेशन थर्ड है, ठीक है। तो हमें नहीं पता कौन सी वाली, अब ये बड़ा है कि ये छोटा है, हमें नहीं पता, वो हमने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया आपको। तो हम पहले वन और थ्री का लेंगे, फिर टू और थ्री का भी ले लेंगे साथ में, ठीक है। तो ये कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं है, और हमारे आंसर्स मेरे आई होप सो कि दो दो आंसर्स आएंगे। तो let us see now what we need to do, we need to subtract, right. तो हम क्या करते हैं, subtracting equation one from three, ठीक है, we get, तो सबसे पहले जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको थर्ड से माइनस करेंगे। तो जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको माइनस करना है थर्ड से, तो थर्ड वाली इक्वेशन है four x minus y equal to sixty, ये वाली, इसे हमने फर्स्ट इक्वेशन माइनस करनी है x minus y equal to three, ठीक है। ये हम माइनस करते हैं अभी, ये माइनस करेंगे, ये इनका साइंस चेंज करने पड़ेंगे ना माइनस करने के लिए। तो अब यहाँ पर ये हो गया, तो इनका साइंस चेंज हो गया, तो ये वाले कैंसिल हो जाएंगे, और ये फोर माइनस वन ये आएगा three x is equal to, ये सिक्सटी माइनस थ्री हो जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी सेवन। तो x is equal to fifty seven upon three, ये कैंसिल हो जाएंगे, ये आ जाएगा नाइनटीन, तो x इक्वल टू आया नाइनटीन, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद क्या करना है हमने, x इक्वल टू नाइनटीन को फर्दर इनकी इसकी जो ये एज आई है इसकी वैल्यू हमने सब्सटीट्यूट करनी है, ठीक है। तो सब्सटीट्यूट करते हैं, Putting x equal to 19 in equation 1 we get, हमें क्या मिलता है ये वाली इक्वेशन वन में? इक्वेशन वन क्या थी हमारे पास? X minus y equal to three ठीक है, अब x की वैल्यू उसमें सब्सटीट्यूट कर दी हमने। Minus y equal to three minus nineteen तो y equal to sixteen ठीक है, ये सिक्सटीन हो गया, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएँगे। तो y की जो एज है वो सिक्सटीन आ गई हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक चीज़ सॉल्व की है। अब दूसरी हम देखिए यहाँ पर यहाँ पर पैरेलल में सॉल्व कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने इक्वेशन वन और थ्री को माइनस किया था, थ्री से वन को माइनस किया था। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, वी विल सब्ट्रैक्ट इक्वेशन. अब यहाँ पर हमने कौन से इक्वेशन को सॉल्व करना है, देखिए ये थर्ड से ही करेंगे, अब सेकंड को करेंगे। तो सेक, जो सेकंड इक्वेशन है वो ये वाली है, आ, ये वाली मतलब ये थी y minus x is equal to three, तो ये हो जाएगी minus x plus y equal to three, ठीक है। हम्म equation two from equation three, okay. तो इक्वेशन थ्री क्या है, four x minus y equal to sixty, ठीक है, ये वाली। तो इसके बाद हम इसकी वो वाली इक्वेशन ले लेंगे plus y equal to three. वैसे ये साइंस ऑपोजिट ही हैं तो हमें सब्ट्रैक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको सिर्फ ऐड करेंगे, एडिंग, ठीक है, साइंस ऑपोजिट हैं इसीलिए। अब ये सॉरी इनके साइंस भी चेंज नहीं होंगे क्योंकि ऑपोजिट है, तो ये वाले सीधा सीधा कैंसिल हो जाएँगे। ये आएगा फोर एक्स माइनस एक्स, ये आ जाएगा थ्री एक्स, और ये ऐड हो जाएँगे सिक्सटी थ्री, तो ये आ जाएगा सिक्सटी थ्री अपॉन थ्री, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन। तो x इक्वल टू क्या आया हमारे पास, x equal to twenty one, ये एज आ गई है x की। अब यही वाली जो एज है ये हम करेंगे putting x equal to twenty one in equation, किसमें पुट करना है हमने, ये इक्वेशन टू में पुट करेंगे, ठीक है, टू। अब इक्वेशन टू हमारे पास थी माइनस एक्स प्लस वाई या फिर वाई माइनस एक्स, जैसा भी आप ठीक समझो वो दोनों एक ही हैं, तो इक्वल टू थ्री। अब x हमारे पास आया ट्वेंटी वन यानी minus twenty one plus y equal to three. अब y equal to three plus twenty one is equal to twenty four, तो ये आ गया हमारे पास, दो दो इक्वेशंस आ गई हैं, दो दो सॉल्यूशंस आ गए हैं, तो दोनों ही सही हैं। तो आप इसकी स्टेटमेंट लिख सकते हो, hence the age Ani's age be nineteen years and Biju's age be sixteen years. फिर नीचे दूसरी स्टेटमेंट लिख सकते हो, और Ani's age be twenty one years and Biju's age be twenty four years. ये दोनों ही इसके solution है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ओके फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रेडी है। अब क्वेश्चन क्या कहता है, वन सेज, यानी एक जना कहता है give me a hundred friend, मतलब अपने फ्रेंड को बोलता है कि मुझे सौ दे दो, I shall then become twice as as rich as you. अगर तुम मुझे सौ दे दो ना फ्रेंड, तो मैं फिर तुमसे दो डबल हो जाऊंगा, दुगना हो जाऊंगा, दुगना अमीर हो जाऊंगा, ठीक है। तो दूसरा रिप्लाई करता है कि if you give me ten, अगर तुम मुझे दस दे दो तो I shall be six six times as rich as you, तो मैं तुमसे छः गुना हो जाऊंगा। Tell me what is the amount of their capital, उनके पास कितने कितने पैसे हैं। तो यहाँ पर एक हिंट भी हमको गिवन है कि एक्स प्लस हंड्रेड, देखिए यहाँ पर एक्स प्लस हंड्रेड क्यों है। ओके चलो ठीक है, कोई बात नहीं। आ, तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, दो दोनों फ्रेंड्स हैं उनको एज्यूम करेंगे कि वो है क्या क्या, कौन कौन है। Let the two friends be A and B, ठीक है, A and B having rupee X and Y, ठीक है, मतलब ए के पास एक्स पैसे हैं और बी के पास वाई पैसे हैं, ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब अकॉर्डिंग टू दी क्वेश्चन क्या है, नाउ क्वेश्चन क्या बोलता है, यहाँ पर मैं थोड़ा सा रफ भी आपको कर करके दिखा देता हूँ। अब इसके पास है एक्स रुपये और इसके पास है वाई। अब ये इसको बोल रहा है कि मुझे सौ रुपये दे दो, यानी इसमें से सौ रुपये लेस हो जाएंगे और इसमें ऐड हो जाएंगे, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। अब उसके बाद क्या बोल रहा है कि ये ये क्या होगा, डबल हो जाएगा। अब मैं आपको दोस्तों एक चीज़ और बता दूं स्टूडेंट्स कि यहाँ पर देखिए आपने इक्वल टू डालना है दोनों इक्वेशंस में, ये तो हम सबको पता ही है कि हम इक्वल टू डालते हैं। इक्वल टू का मतलब क्या होता है, इक्वल टू का मतलब होता है इक्वल हो जाना। अब यहाँ पर वो चीज़ मत करिएगा कि आप टू इक्वल टू फाइव लिख देंगे, ऐसे तो हो ही नहीं सकता है ना। आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें से थ्री निकालेंगे या दो निकालेंगे या एक निकालेंगे, कैसे भी करेंगे, लेकिन ये या तो equal to five equal to five आना चाहिए या टू इक्वल टू टू आना चाहिए, थ्री इक्वल टू थ्री आना चाहिए, दोनों साइड इक्वल होने चाहिए, तभी ये इक्वल का मतलब भी होता है, इक्वल का मतलब ही तभी होता है। अब यहाँ इसने क्या किया, हंड्रेड हंड्रेड इसमें से अपनी पॉकेट में से निकाला और इसको दे दिया, तो इसमें से माइनस हंड्रेड होंगे, इसमें से इसमें प्लस हंड्रेड हो जाएंगे। अब ये सौ रुपये लेने के बाद में बोलता है कि मैं तुमसे डबल हो जाऊंगा, और हमने बीच में ये डालना इक्वल टू, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब अगर इसमें हम डबल करेंगे ना तो ये इक्वल हो जाएंगे। समझ में आ रहा है ना आपको? हाँ, तो इसको डबल नहीं कर देना है। कुछ स्टूडेंट्स ना, मेरे डियर स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि वो इसको डबल कर देते हैं क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है क्वेश्चन में कि ये वाला ट्वाइस बन जाता है, लेकिन हमको देखो, अब मैं आपको बात बताता हूँ, जैसे मान लो यहाँ पर फोर गिवन है और यहाँ पर टू गिवन है, ठीक है, अब ये तो हमको पता ही है कि ये डबल गिवन है। अब ये डबल गिवन है, लेकिन हमने इक्वल टू लगाना है तो हम क्या करेंगे, हम इसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये इक्वल हो जाएगा, फोर इक्वल टू फोर हो जाएगा। बस हमने यही वाला फॉर्मूला हमेशा वर्ड प्रॉब्लम्स में याद रखना है, इक्वेशंस में, कि ये सच में इक्वल ही होना चाहिए। अब ये वाला डबल क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमको इक्वल करने के लिए इसको डबल करना है, ठीक है। तो हम ऐसा ही करेंगे। अब ये हमारी इक्वेशन बनेगी according to the question x minus x plus hundred, ठीक है, equal to y minus hundred. अब ये हमको दिया था इसमें सौ रुपये निकाल के उसको दे दिया, तो ये वाला डबल हो गया, ये हो गया हमारा, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, इसको इसका सॉल्व कैसे करेंगे हम, एक्स वाई हमेशा लेफ्ट साइड में होने चाहिए, कांस्टेंट राइट साइड में होने चाहिए, तभी ये सॉल्व होता है। X plus hundred equal to, अब ये two y minus two hundred, ठीक है। अब टू वाई इधर आ जाएगा, minus two y is equal to minus two hundred और माइनस हंड्रेड, तो ये हो जाएगा x minus two y equal to minus three hundred आ जाएगा ये, ठीक है। ये हमारी इक्वेशन बन गई फर्स्ट। अब सेकंड कंडीशन क्या बोलती है क्वेश्चन की, सेकंड क्वेश्चन ये बोल रही है, सेकंड कंडीशन ये बोल रही है, ये बोल रहा है एक्स वाला बोल रहा है कि अगर तुम मुझे दस दे दो, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाते हैं, ये बोल रहा है if you give me ten, ठीक है। तो दूसरे वाला बोलता है यहाँ पर एक्स वाई है, तो ये ये वाला बोलता है अगर तुम मुझे दस दे दो, यानी इसके पास दस आएंगे और इसके पास कम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये वाला सिक्स टाइम्स हो जाएगा, लेकिन इक्वल करने के लिए इसको सिक्स टाइम्स करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो हम ऐसे ही करते हैं। नाउ सेकंड कंडीशन क्या है इसकी, second condition of the question, ठीक है। ये बोल रहा है x माइनस टेन का सिक्स टाइम्स कर दो तो ये इक्वल हो जाएंगे, यानी y प्लस टेन। अब इसको सॉल्व करते हैं, six x minus sixty is equal to y plus ten. अब सिक्स एक्स वाई इधर आ जाएगा, ठीक है, और ये टेन और सिक्सटी उधर चला जाएगा, ठीक है, ऐसे। तो six x minus y is equal to seventy, ये हमारी सेकंड इक्वेशन बन गई है। अब हमने क्या करना है, देखिए हम यहाँ पर ये जो है दोनों इक्वल तो नहीं है बिल्कुल, तो इनको इक्वल करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले तो ये आ जाएगा multiplying equation two by two. अब हमने टू क्यों लिया है इस ये इक्वेशन को मल्टीप्लाई करने के लिए, क्योंकि अगर ये टू से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो ये ये वाला टू वाई हो जाएगा, तो यहाँ भी टू वाई है, तो ये बहुत ईजिली सॉल्व हो जाएंगे। तो इसको हमने पूरी को सॉल्व कर देना है, तो ये टू से मल्टीप्लाई करके आ जाएगा twelve x minus two y equal to one forty. ये इक्वेशन थर्ड बन गई हमारे पास, ठीक है, ये इक्वेशन बन गई। अब हमने देखना है कि ये ऐड करने हैं या सब्ट्रैक्ट करने हैं। देखो इनको अगर ऐड करेंगे तो ये तो ऐड अप हो जाएंगे, लेकिन इनको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो subtracting Equation three from equation one we get, ठीक है। अब हम देखते हैं क्या मिलता है। तो इक्वेशन थ्री से इक्वेशन वन को करना है, तो ये twelve x minus two y equal to one forty, ये थर्ड इक्वेशन थी। अब इसमें से हमने इक्वेशन वन जो है वो माइनस करनी है, तो x minus two y equal to minus three hundred. तो अब इनके साइन चेंज करेंगे क्योंकि माइनस करना है, ठीक है। ये हमने साइन चेंज कर दिए इनके। अब ये माइनस टू वाई और ये अपोजिट साइंस हो गए और नंबर भी सेम है तो ये कैंसिल हो जाएंगे। ये ट्वेल्व माइनस वन हो जाएगा इलेवन एक्स, ठीक है, इक्वल टू, अब ये दोनों प्लस हो जाएंगे, ये आ जाएगा फोर हंड्रेड एंड फोर्टी, ठीक है, क्योंकि दोनों के साइन सिमिलर हो गए हैं। तो अब ये आएगा four forty upon eleven is equal to, ये कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा फोर्टी। तो x क्या आया हमारे पास, x आ गया फोर्टी, ठीक है। अब x की वैल्यू जो है हम सब्सटीट्यूट करेंगे, यानी डालेंगे putting x forty in equation, कौन सी में डालना है ये, आ, ये डालेंगे इक्वेशन वन में, ठीक है। We get, अभी x equal to forty equation one हमारे पास ये गिवन थी, आ, ठीक है, इसमें डाल देते हैं इक्वेशन वन में। तो इक्वेशन है हमारे पास x minus two y equal to minus three hundred, ये इक्वेशन वन थी हमारे पास, इसमें फोर्टी डाल देंगे, forty minus two y equal to minus three hundred. अब ऐसे आ जाएगा माइनस थ्री हंड्रेड आ जाएगा, ये फोर्टी उधर जाके भी माइनस हो जाएगा। अब ये आ जाएंगे थ्री फोर्टी, ये आ जाएंगे minus two y, minus minus cancel हो जाएगा, y इक्वल टू ये आ जाएगा three forty upon two is equal to one seventy, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो ये क्या आता है, y equal to one seventy, ये आंसर है दोनों का। अब बाकी की आप स्टेटमेंट लिख देना कि, uh, the two friends, the friend A is having, uh, forty, uh, rupees and friend B is having one seventy rupees, ठीक है, ओके। यहाँ पर हमारा सेकंड क्वेश्चन भी सॉल्व होता है।